प्रेगनेंसी की दूसरी और तीसरी तिमाही के दौरान आपके शरीर में आ रहे कई सारे शारीरिक बदलाव की मदद से इन्हें समझकर आप काफी हद तक अनुमान लगा सकती हैं कि आपके गर्भ में पल रहा जो बच्चा है वो लड़का होगा या लड़की। लेकिन प्रेगनेंसी की तीसरी तिमाही यानी कि आठवें महीने के दौरान आपकी कमर, आपकी पीठ और निचले अंगों में दर्द होना किस बात का संकेत है? क्या इससे भी गर्भ में लड़का या लड़की होने का अनुमान लगाया जा सकता है? नमस्कार दोस्तों, मैं खुशबू तोमर एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका प्रेगनेंसी से रिलेटेड एक और नए वीडियो में, जहां पर आज का वीडियो एक बार फिर से आपके लिए बहुत ही ज्यादा खास होने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो में हम जानेंगे कि प्रेगनेंसी की तीसरी तिमाही यानी कि आपकी प्रेगनेंसी के आठवें और नौवें महीने के दौरान आपकी कमर, आपकी पीठ, आपके निचले अंगों में दर्द क्यों होता है, इसके पीछे क्या कारण हो सकती है, क्या इससे गर्भ में पल रहे बच्चे को भी कोई किसी भी प्रकार का नुकसान हो सकता है। साथ ही आगे हम ये भी जानेंगे कि अगर आठवें और नौवें महीने के दौरान आपके प्राइवेट पार्ट, आपकी कमर, आपकी पीठ में दर्द हो रहा है तो क्या इससे गर्भ में लड़का या लड़की होने का अनुमान लगा सकते हैं। अगर आपके मन में ऐसा कोई सवाल है और आपके शरीर में भी ऐसा कोई बदलाव आ रहा है तो आप वीडियो में अंत तक बने रहें। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोज आपको हर रोज प्राप्त होती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि प्रेगनेंसी की तीसरी तिमाही यानी कि जब आपकी डिलीवरी की डेट नजदीक आती जाती है, आठवें और नौवें महीने के दौरान आपकी कमर, पीठ और आपके निचले अंगों में दर्द क्यों होता है, इसके पीछे प्रमुख कारण क्या हो सकते हैं, जिन्हें जानकर हम जल्दी से जल्दी तुरंत ही इसका ट्रीटमेंट कर सकें। सबसे पहला कारण है आपका वजन बढ़ना। जी हाँ फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के आठवें और नौवें महीने के दौरान आपके घर में आपके बच्चे का आकार काफी बढ़ जाता है, यानी कि पहले की अपेक्षा आपका बच्चा काफी डेवलप हो जाता है, काफी ग्रोथ हो जाती है और लगभग उसके शरीर के सारे अंग भी बन जाते हैं। और फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के तीसरी तिमाही के दौरान जब आपका वजन काफी बढ़ जाता है, बच्चे का भार भी बढ़ जाता है, तो इस समय आपके पेट का जो पूरा भार है वो आपकी रीढ़ पर आ जाता है, यानी कमर पर आ जाता है, पीठ पर आ जाता है। और इस समय अगर आप थोड़ा ज्यादा वॉक कर लेती हैं या फिर घर के किसी भी काम को लेकर ज्यादा देर तक उठती बैठती हैं, घूमती फिरती ज्यादा हैं, किसी चीज को उठाने के लिए आप बार बार झुक जाती हैं, तो ऐसी कंडीशन में क्या है, आपके पेट का पूरा भार आपकी रीढ़, आपकी पीठ पर आ जाता है और इससे क्या है कि आपको पीठ में, कमर में और निचले अंगों में दर्द महसूस हो सकता है। और फ्रेंड्स, एक जरूरी बात, प्रेगनेंसी के आठवें महीने के दौरान आपके निचले अंगों में या फिर कमर में ये जो दर्द हो रहा है, कभी ज्यादा तो कभी कम भी हो सकता है, ऐसा नहीं है कि एकदम से हो। दूसरा कारण है हार्मोन्स बदलना।
जी हाँ।
फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान आपके शरीर में कई तरह के हार्मोन्स डेवलप होती हैं, जिनमें से एक हार्मोन है रिलैक्सन हार्मोन। अगर प्रेगनेंसी में ये जो रिलैक्सन हार्मोन है जो कि आपकी बॉडी में बनता है, ये आपकी रीढ़ की हड्डी और लिगामेंट्स को काफी लूज कर देता है, यानी कि ढीला कर देता है। और ऐसी कंडीशन में जब आप थोड़ा देर के लिए ज्यादा टहल लेती हैं, ज्यादा काम कर लेती हैं या फिर उठ बैठ ज्यादा जाती हैं, तो इससे क्या है कि आपके लिगामेंट्स पर थोड़ा सा प्रभाव पड़ता है। और जब आपके लिगामेंट्स में थोड़ी सी स्ट्रेचिंग होती है, इससे आपके कमर, पीठ और पेट के निचले हिस्से में दर्द होना शुरू हो जाता है। तीसरा कारण है पोजीशन बदल लेना। जी हाँ फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान क्या है कि आपके शरीर में तीसरी तिमाही आते आते आपकी कमर, पीठ, पेट, पैर, जांघ, इनमें सूजन आ जाती है, दर्द होता है, जिसकी वजह से आप बार बार अपनी पोजीशन बदलती रहती हैं। अगर आप गलत पोजीशन में चलती हैं, फिरती हैं, उठती हैं, बैठती हैं या सोते समय एकदम आपके पैरों में झटका लग जाता है या आप एक झटके के साथ करवट बदल लेती हैं, तो इससे क्या होता है, आपके पेट, आपकी पीठ, आपकी कमर और आपके निचले अंगों पर एकदम से पेट का दबाव पड़ता है और इससे आपको इन अंगों में दर्द की समस्या हो सकती है। इसीलिए प्रेगनेंसी की तीसरी तिमाही में आपको इन सारी बातों का बहुत ही बारीकी से ध्यान रखना है। चौथा कारण है मांसपेशियों का फैल जाना। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसे जैसे आपकी प्रेगनेंसी की जर्नी आगे बढ़ती है, जब आपकी डिलीवरी की डेट काफी नजदीक आ जाती है, यानी कि आपकी प्रेगनेंसी के आठवें या नौवें महीने के दौरान आपके बच्चे का साइज पूरा बन जाता है, यानी कि आपका बच्चा काफी बड़ा हो जाता है, आपके पेट का साइज भी बढ़ जाता है, जिसकी वजह से आपकी स्किन, आपकी मांसपेशियों में खिंचाव आता है। और इस समय अगर आप थोड़ा ज्यादा खा लेती हैं, खाना ज्यादा खा लेती हैं और जब आपका बच्चा थोड़ी तेजी से हलचल करता है, तो इससे क्या है, आपको पेट के निचले अंगों में दर्द की समस्या हो सकती है।
इसके
इसके साथ ही अगर आप आठवें नौवें महीने के दौरान सीढ़ियां ज्यादा उतर चढ़ रही हैं, बार बार किसी काम को करने के लिए झुक रही हैं, तो इससे भी क्या है, पेट का पूरा भार आपकी रीढ़ की हड्डी पर आ जाता है और आपको कमर और निचले अंगों में दर्द की समस्या हो सकती है।
अगर प्रेगनेंसी
प्रेगनेंसी के आठवें और नौवें महीने के दौरान आपको भी आपकी कमर, पीठ या प्राइवेट पार्ट यानी निचले अंगों में दर्द की समस्या हो रही है, तो आप इसे कुछ घरेलू तरीकों को अपनाकर भी ठीक कर सकती हैं। सबसे पहला तरीका है कि आठवें और नौवें महीने के दौरान जब भी आप सोती हैं तो आपको सोते समय क्या करना है कि अपने पैरों के बीच में एक से दो तकिए लगाने हैं। साथ ही जब आप करवट लेती हैं तो करवट लेते समय आपको अपने पेट के निचले हिस्से पर यानी पेट के नीचे एक एक्स्ट्रा पिलो लगाना है कि आपके पेट को सपोर्ट मिले और पेट का जो भार है वो आपकी रीढ़ पर ना आए। इससे क्या होगा कि जब आपके पेट को सपोर्ट मिलेगा तो आपको कमर, पीठ या निचले अंगों में दर्द की समस्या नहीं होगी। दूसरा तरीका है पेट और पीठ को सपोर्ट देने के लिए आपको मैटरनिटी बेल्ट को जरूर पहनना चाहिए।
होगी।
तीसरी बात, डॉक्टर की सलाह से आपको कुछ एक्सरसाइज जरूर करनी चाहिए जिससे कि आपके पेल्विक और आपके पेट के जो मांसपेशियां हैं वो मजबूत हो जाएं और आपको ये जो दर्द हो रहा है उससे काफी राहत मिल जाए।
चाहिए।
चौथी बात, अगर आपको पीठ और कमर में ज्यादा दर्द हो रहा है तो इसे कम करने के लिए आप हीट पैड से भी कमर और पीठ की सिकाई कर सकते हैं। पांचवा तरीका है, आपको आठवें और नौवें महीने के दौरान गलत तरीके, गलत पोस्चर में बिल्कुल भी ना तो बैठना है ना ही खड़े होना है।
सकती हैं।
आपको एकदम स्ट्रेट होकर बैठना है, पीठ को सीधे रखना है, नीचे बिल्कुल भी नहीं झुकना है और बार बार सीढ़ियां चढ़ना या उतरना नहीं। इसके बाद अब हम बात करते हैं कि अगर आठवें और नौवें महीने के दौरान आपको कमर और आपके निचले अंगों में दर्द की समस्या हो रही है तो इस समय आपको कौन कौन सी सावधानी बरतनी है।
नहीं है।
सबसे पहली बात, आपको इस समय लंबे समय तक एक ही जगह पर खड़े नहीं रहना है।
चाहिए।
दूसरी बात, इस समय आपको ज्यादा वजन उठाने को अवॉइड करना है। तीसरी बात, आठवें और नौवें महीने के दौरान आपको अपनी बॉडी पोस्चर में किसी भी तरह का बदलाव नहीं लाना है। चौथी बात, आठवें और नौवें महीने के दौरान सोते समय आपको पीठ और पेट के बल गलती से भी नहीं सोना है।
और
पांचवी सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपको प्रेगनेंसी की शुरुआती दिनों से ही और तीसरी तिमाही में तो आपको खासतौर पर याद रखना है कि आपको हील वाले सैंडल जूते नहीं पहनने, आपको फ्लैट वाली स्लीपर ही पहननी है। छठवीं सबसे जरूरी बात, डॉक्टर की सलाह से आपको कुछ एक्सरसाइज करनी है, जैसे हल्की सी वॉक करते रहना है सुबह शाम में, कीगल एक्सरसाइज करना है, पेल्विक को स्ट्रॉन्ग बनाने वाली एक्सरसाइज को भी करना है, क्योंकि इससे क्या है कि जब आप हल्के हल्के थोड़े थोड़े से एक्सरसाइज करते रहेंगे तो आपके पेल्विक की जो मांसपेशियां हैं वो मजबूत हो जाएंगी और डिलीवरी के टाइम पर आपको कम दर्द महसूस होगा। उम्मीद करती हूँ इन सारी बातों को आप प्रेगनेंसी की तीसरी तिमाही में जरूर फॉलो करेंगी और ध्यान रखेंगी। इसके साथ ही सबसे जरूरी बात, प्रेगनेंसी के दौरान कमर पेल्विक में अगर दर्द हो रहा है तो इससे गर्भ में लड़का या लड़की होने का अनुमान कैसे लगाया जा सकता है। देखिए फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान गर्भ में अगर लड़का है तो लड़के का जो स्थान होता है वो आपके पेट के निचले हिस्से में होता है और आठवें महीने के दौरान जब आपका पेट एकदम नीचे की तरफ झुक जाता है, यानी कि जब आपका बच्चा हेड डाउन पोजीशन में आ जाता है और ऐसी कंडीशन में आपके अंदर, आपके पेट के अंदर बेबी बॉय है तो आपको आपकी कमर, आपकी पीठ, आपके पेल्विक, आपके निचले वाले अंगों में बहुत ज्यादा दर्द की समस्या हो सकती है। इससे क्या है कि आपके पैरों में सूजन भी आ सकती है। अगर तीसरी तिमाही के दौरान आपकी राइट लेग में ज्यादा दर्द हो रहा है और आपके पैरों में सूजन आ गई है तो इसे गर्भ में लड़का होने का सबसे सटीक लक्षण माना जाता है। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो देखने के बाद आपके लिए यूजफुल जरूर रहेगी। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में शेयर करना ना भूलें। साथ ही मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज आपको हर रोज प्राप्त होती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।